नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? आशा और उम्मीद करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, संपन्न होंगे, निरोग होंगे। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, आज दाद, खाज,खुजली, एक्जिमा, इन सभी चीज़ों पर बहुत ही अच्छा और अद्भुत प्रयोग दे रहा हूँ। इसमें आपके बॉडी के अंदर गर्मी पैदा हो जाती है, जिसके कारण से खून में इन्फेक्शन हो जाता है और उसके कारण से शरीर में गोल गोल चकत्ते टाइप में हो जाते हैं। किसी किसी को फुंसी होने लग जाती हैं और ये जब तक दवा खाते हैं तब तक ठीक रहती है, बाद में फिर हो जाती हैं। लोग दस दस साल से परेशान, मेरे पास चालीस चालीस साल पुराने पेशेंट आते हैं, वो ठीक होकर जाते हैं। इस प्रकार से पूरी बॉडी में फैल जाते हैं और जिसको होती है इस बीमारी को वो ही जानता है। जांघों के बीच में जब ये प्रॉब्लम हो जाती है तो लोगों को चलना भी दुश्वार हो जाता है। तो इसके लिए बहुत ही अच्छा योग आपको बताऊंगा। ये किसी किसी को दाने टाइप में निकलते हैं, जो आपने फ़ोटो देखा था, किसी किसी की इसकी इस प्रकार की रेड कलर की हो जाती है। तो सबसे पहले जिन लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कृपा करके इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, बस लिंक को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, इसमें आपका ही फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि इससे जो हमारी न्यू वीडियोस जो अपलोड होंगी वो उनकी नोटिफिकेशंस आपके पास में मैसेज के माध्यम से मिलेगी और आपको जल्दी प्राप्त हो जाएंगी। तो इसके लिए सबसे पहले आपको लेना है हड़ताल। ये आपकी हड़ताल है, हड़ताल को बारीक पाउडर कर लेना है। ये आपको 10 ग्राम की मात्रा में लेना है। अच्छी क्वालिटी की हड़ताल लेंगे तभी फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा और दूसरी जो चीज़ आपको लेनी है वो आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। उसका नाम है मेंसिल। ये आपकी मेंसिल है, ये आपको 10 ग्राम की मात्रा में लेना है। इसको भी अच्छी तरह से कूट पीस करके छान लें, कपड़छन चाय पाउडर करना है। जितना अधिक आप बारीक कर लेंगे उतना फ़ायदा रहेगा। और कोशिश ये करें खरल का प्रयोग करें, खरल में बारीक करेंगे तो फ़ायदा रहेगा। इसके भी आपको जो मात्रा है वो भी 10 ग्राम रखनी है। तो 10 ग्राम आपका हड़ताल हो गया, 10 ग्राम आपकी मेंसिल हो गया। अब अगली चीज़ आपको लेनी है नीला थोथा।
जिसे तूतिया भी बोलते हैं। तो आप ये सभी चीज़ें किसी भी पंसारी के यहाँ से उपलब्ध हो जाएंगी आपको, उसमें आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये साधारण चीज़ें हर कोई दुकानदार रखता है इसको, जो अंग्रेजी जड़ी बूटियाँ बेचते हैं। ये बताना इसलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि लोग हमसे बार बार पूछते हैं, सर ये दवाइयाँ कहाँ मिलेंगी, डाबर की दुकान में मिलेंगी, वैद्यनाथ के, पतंजलि की मिलेंगी, ये पूछते हैं। तो ये जो दवाइयाँ हैं आपको डाबर वैद्यनाथ वाली दुकान पर न मिल करके ये आपको पंसारी के पास मिलेंगी, ठीक है। ये भी आपको दस ग्राम लेना है। अब अगली चीज़ जो आपको लेनी है वो लेना है सिंदूर। ये सिंदूर है, तो सिंदूर सब लोग जानते हैं, माताएं बहनें आप आपस में यूज करती हैं, मांग में जो सिंदूर लगाती हैं, ठीक है। तो आप आसानी से कहीं से भी प्राप्त कर सकते हैं इस सिंदूर को। और ये पंसारी के पास से लेके आएंगे तो अच्छी क्वालिटी का मिलेगा, ठीक है। दवाइयों के लिए उनको बोलना कि दवाई के लिए यूज करने वाला जो सिंदूर देना है तो वो आपको अच्छी क्वालिटी का देना। ये भी आपको दस ग्राम लेना है। इसके के बाद आपको लेना मुर्दा शंख। ये मुर्दा शंख है, ये ये भी एक तरह से पत्थर होता है। आपने देखा होगा रामलीला, नौटंकी, ढोला वगैरह में ये लोग चेहरे पे चमकना चमकना सफ़ेद सफ़ेद पोत लेते हैं, पीला पीला, जिससे चेहरा सफ़ेद दिखाई देता है। ये वही मुर्दा शंख है। तो ये मुर्दा शंख है, तो ये भी आपको बारीक पीस लेना है, कपड़ से पाउडर कर लेना है। इसकी जो मात्रा है वो भी आपको दस ग्राम लेनी है, ठीक है। अब अगली चीज़ जो लेनी है आपको लेना है गंधक। ये है आपका गंधक, ये अमला सार गंधक है। इसको भी आपको अच्छी क्वालिटी की किसी भी दुकानदार से, यानी पंसारी जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ बेचते हैं उनके यहाँ से ले आना है। इसकी भी आपको जो मात्रा है वो आपको दस ग्राम ही रखनी है, ठीक है। तो ये अभी आपको दस ग्राम हो गया। इसके अलावा अब आपको लेना है सुहागा। ये आपको सुहागा है, ये सुहागा आपका कहीं से भी मिल जाएगा, आपको आसानी से प्राप्त हो जाता है। तो ये आपको पाँच ग्राम की मात्रा में लेना है, केवल पाँच ग्राम। बाकी सब चीज़ें तो दस ग्राम, ये आपको पाँच ग्राम लेना है। इसको भी आप बारीक पाउडर कर लीजिए, बहुत कपड़ चूर्ण कर करके इन सभी को अब आप क्या करेंगे, इकट्ठा कर करके मिला लेंगे। और तिल्ली का तेल, जिसे तिल बोलते हैं, तिल का तेल, ये आपको किसी भी पंसारी के यहाँ से आसानी से मिल जाता है। ये पतंजलि का भी आता है।
तो ये आपको 200 ग्राम लेना है। 200 ग्राम तेल में इन सभी चीज़ों को मिला करके अच्छी तरह से आग पर जला लीजिए। धीमी धीमी आग पर पकाना है। जब आपकी ये सब चीज़ जलने लग जाएं तब आपको उतार लेना है। उतारने के बाद में इनको छान के रख लेना है, या आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे अगर लगाते हैं तो आप हिला करके लगाइए बोतल को। अच्छा ये है, छान के न रख करके इस बोतल में रख लीजिए और जब भी लगाएं तो आप हिला करके इसको, और जहाँ पर आपको स्किन प्रॉब्लम है वहाँ पर लगाइए। इससे सभी तरह की आपकी दाद, खाज,खुजली, ठीक है, ठीक हो जाती है। और इसके अलावा खाने के लिए आप दवा अगर लेना चाहते हैं तो आप बना लीजिए शुद्ध गंधक 50 ग्राम, मिश्री 200 ग्राम, इलायची 5 ग्राम और बंसलोचन 10 ग्राम। इन सभी को पीस करके 20 पुड़िया बना लीजिए। एक एक पुड़िया सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ सेवन करिए, इससे आपका खून शुद्ध होगा। जी धन्यवाद। जय माता दी, जय महाकाल। तली भुनी चीज़ें, खट्टी चीज़ें बाद सेवन नहीं करनी है। इसके अलावा मैदा वाली चीज़ें, पैकिंग बंद सामान वो भी नहीं लेना है। जिन लोगों को वीडियो पसंद आया हो वो लाइक सब्सक्राइब करें। ठीक है, धन्यवाद। जय माता दी, जय महाकाल। जिन लोगों के यहाँ पर ये सामग्री उपलब्ध नहीं हो सकती है, या जो लोग मेहनत नहीं कर सकते हैं, या जो लोग अधिक बिजी शेड्यूल में रहते हैं, नौकरी करते हैं, या जिनके यहाँ पर ये सेवाएं उपलब्ध नहीं हो सकती हैं, या जो चीज़ें ये नहीं मिल सकती हैं, तो कृपा करके वो लोग हमसे व्हाट्सएप पर या फेसबुक पर या फ़ोन पर संपर्क करके पूरा डिटेल्स ले सकते हैं। मैं उनको ये दवा बना करके भेज देता हूँ। मैं मलहम बनाता हूँ, जो आपको वीडियो में देख रहे हैं, ये मलहम मैं बना करके देता हूँ। ये किसी भी प्रकार के फंगल इंफेक्शन को सोरासिस तक को ठीक करती है और वह खाने की दवा देते हैं जो कैप्सूल फॉर्म में, गोली टैबलेट के फॉर्म में रहती हैं, जो कोई भी आसानी से सेवन कर सकता है।